Hello everyone, welcome to my YouTube channel Knowledge Hub. इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे current affairs of November 2023 for jkssb exams. December month already मैंने कंप्लीट किया है, अगर किसी ने वो नहीं देखा है तो देखा है तो वो उसको देख सकता है पहले। So let us start the video. पहला पॉइंट यहाँ पे मैंने लिखा है डेज़। यहाँ पे मैंने तीन डेज़ लिए हैं। First that is National Education Day, it is always celebrated on eleventh November. Eleventh November को क्या होता है? That is National Education Day. और uh, आपको पता होगा it is always celebrated on the birthday of Maulana Abul Kalam Azad. Maulana Abul Kalam Azad की बर्थडे पे हम क्या बनाते हैं? That is National Education Day. कब? अलेवेंथ नवंबर। अलेवेंथ नवंबर को होता है नेशनल एजुकेशन डे। और अब और इस साल इसकी थीम थी एम्ब्रेसिंग इनोवेशन। ये आपको याद रखना है, नेशनल एजुकेशन डे कब होता है और इसकी थीम क्या है। Next point, it is World Pneumonia Day. World Pneumonia Day कब होता है? It is twelfth November. Twelfth November को होता है वर्ल्ड निमोनिया डे। और इस साल इसकी थीम थी every breath counts stop pneumonia. Most important theme, every breath counts stop pneumonia इस साल वर्ल्ड निमोनिया डे की थीम थी। अब इसके बाद World Diabetes Day, it is fourteenth November. World Diabetes Day fourteenth November को होता है और इस साल इसकी थीम थी एसेस टू डायबिटीज़ केयर। तो नवंबर मंथ में आपको ये तीन डेज़ और इनकी थीम्स आपको याद रखने हैं, National Education Day, World Pneumonia Day और वर्ल्ड डायबिटीज़ डे। तीनों मैंने यहाँ पे लिखे, मुझे यही तीन इंपॉर्टेंट इसमें दिखे। Now personalities in news. First, Irish Paul Lynch, most important. Irish Paul Lynch won 2023 Booker Prize. Paul Lynch ने बुकर प्राइज़ जीता किसमें? For her novel Prophet Song. ये आपको याद रखना है, पॉल लिंच का नाम और नॉवल प्रॉफिट सॉन्ग आपको ये भी याद रखना है। पॉल लिंच को मिला बुकर प्राइज़ 2023 का, किस नॉवल के लिए? प्रॉफिट सॉन्ग के लिए। पेपर में आपको डायरेक्ट ये आ सकता है एग्जाम में। ऐसे ही नंदनी दास, नंदनी दास की एक फेमस बुक है that is courting India. आपको ये एग्जाम में आ सकता है कि कोर्टिंग इंडिया ये बुक किसने लिखी है, इसका आंसर आएगा नंदनी दास। ये आपको याद रखना है। Nandini Das wins 2023 British Academy Prize for Courting India. Courting India famous book है, ये लिखी है नंदनी दास ने, ये भी याद रखना है। नेक्स्ट पॉइंट, मिस यूनिवर्स 2023, ये ये भी न्यूज़ में थी, it is Sheynnis Palacios. ये आपको याद रखना है कि मिस यूनिवर्स 2023 कौन बनी, that is Sheynnis Palacios. Now next point, this is important point, this is most important point. Mike Becomes world's first AI human robot CEO CEO आपको ये एग्जाम में आ सकता है कि first AI human robot CEO CEO कौन है? That is mica ये रॉबर्ट है। Maika first AI human robot CEO बनी हैंसन रोबोटिक्स कंपनी में। ये आपको डायरेक्ट याद करना है इस रॉबर्ट का नाम that is mica तो इस कैटेगरी में इस स्लाइड पे मैंने तीन पॉइंट्स लिखे, तीनों इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। एक तो है पॉल लिंच, नंदनी दास और माइका भी इंपॉर्टेंट है। तीनों आपको याद करने हैं ज़बानी। Next point prime minister Narendra Modi को इलेक्ट किया गया as chairman of Shri Somnath Trust for five years. ये भी माइंड में रखना, नरेंद्र मोदी को इलेक्ट किया गया as chairman of Shri Somnath Trust Gujarat में। सौरव गंगुली को ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया वेस्ट बंगाल में। ममता बनर्जी ने इसको सौरव गंगुली को ब्रांड एम्बेसडर बनाया वेस्ट बंगाल का, ये भी याद रखना है। ऐसे ही एक फीमेल है यहाँ पे Sheetal Mahajan. Sheetal Mahajan became first women to sky dive from 21,500 feet near Mount Everest. ये एक स्काई डाइवर है शीतल महाजन, इसने वहाँ से वहाँ से डाइव किया था 21,500 फीट से नियर माउंट एवरेस्ट, इसने वहाँ से डाइव मारी थी शीतल महाजन ने। Next point, Javier Milei new president of Argentina, may be exam में आ सकता है, इसलिए मैंने इसको यहाँ पे नोट किया है। ऐसे ही एक और पर्सनैलिटी यहाँ पे है, that is Michael Douglas. Michael Douglas को मिला है award Satyajit Ray life time achievement award, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो इस स्लाइड में ये तीनों पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है, नंदनी दास, माइका और माइकल डोगलास। माइकल डोगलास को क्या मिला है? Satyajit Ray life time achievement award, ये भी आपको याद रखना है। अब हम अब हम आते हैं जनरल करंट न्यूज़ पे। पहला point gold fish, most important point, gold fish declared as state fish of Gujarat. ये आपको डायरेक्ट याद रखना है कि गोल्ड फिश को डिक्लेयर किया गया state fish of Gujarat. Direct paper में आपको ये आ सकता है कि गोल्ड फिश ये किसने डिक्लेयर किया as state fish of as state fish, तो इसका आंसर आएगा गुजरात। ऐसे ही यहाँ पे एक रेयर मेटल होता है जिसका नाम है टेंटेलम। टेंटेलम एक रेयर रेयर अर्थ एक रेयर मेटल है जिसको डिस्कवर किया बाय आईआईटी रोपर ने, कहाँ पे? इन सतलुज रिवर सैंड में। आपको ये याद रखना है कि ये टेंटेलम इसको किसने डिस्कवर किया? IIT Ropar. Usually IIT Madras news में होता है, लेकिन यहाँ पे आईआईटी रोपर आपको याद रखना है।
अब एक ऑपरेशन है जिसका नाम है ऑपरेशन शीशा। ऑपरेशन शीशा ये किसके लिए है? To stop the illegal mining of timber. Timber बचाने के लिए इंक्लूडिंग रेड सैंडर्स ऑपरेशन शीशा चलाया गया बाय यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर। ये भी आपको याद रखना है। यूजुअली ऑपरेशंस या तो आर्मी लॉन्च करते हैं या तो नेवी, लेकिन यहाँ पे ऑपरेशन शीशा जो है it was launched by union finance minister Nirmala Sitharaman ने इसको लॉन्च किया। किसके लिए? To curb the illegal trade of timber including red sanders. ये आपको याद रखना है ऑपरेशन शीशा। अब यहाँ पे दो सिटीज़ न्यूज़ में थी, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको मैंने यहाँ से रेड से हाईलाइट किया। ये आपको ज़बानी याद रखना है। Kozhikode it became city city of literature, Kozhikode city of literature बनी और ग्वालियर सिटी ऑफ म्यूज़िक इसको डिक्लेयर किया गया बाई बाई यूनेस्को। यूनेस्को ने कोझिकोड को डिक्लेयर किया सिटी सिटी ऑफ लिटरेचर और ग्वालियर को सिटी ऑफ म्यूज़िक। ये दोनों पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। Gold fish important point, operation Sheesha important point और ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। Next point, next point it is Uttarakhand. Uttarakhand became first state in India to implement uniform civil code. Paper में आ सकता है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड किस स्टेट ने इम्प्लीमेंट किया, the answer will be Uttarakhand. और यूनिफॉर्म सिविल कोड आर्टिकल 44 में आता है, ये आप पॉलिटी से आप दे सक देख सकते हो इसको। यूनिफॉर्म सिविल कोड को लॉन्च को को इम्प्लीमेंट किया उत्तराखंड ने। और उत्तराखंड उत्तराखंड में एक टनल भी न्यूज़ में थी, that is Silkyara Barkot tunnel. Silkyara Barkot tunnel ये भी उत्तराखंड में है, तो इसको आप याद रखना। नरेंद्र मोदी, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने मेरा युवा भारत प्लेटफॉर्म लॉन्च किया ऑन नेशनल यूनिटी डे पे। My Bharat prime minister Narendra Modi ने लॉन्च किया ऑन नेशनल यूनिटी डे पे, ये आपको याद रखना है। एक स्कीम न्यूज़ में थी, that is Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana. Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana इसको एक्सटेंड किया एक्सटेंड किया गया फॉर फाइव इयर्स। इसमें वो प्रोवाइड करते हैं वो फ्री राइस, इसमें वो कुछ प्रोवाइड करते हैं। तो आपको ये याद रखना है कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना को एक्सटेंड किया गया फॉर फाइव इयर्स और इसको लॉन्च किया गया था टू ज़ीरो टू ज़ीरो में। ये भी आपको याद रखना है इस स्लाइड में। अब next point, Ayushman Bharat health को नाम चेंज किया गया और इसको रीनेम किया गया एज आयुष्मान आरोग्य मंदिर। ये भी आपको याद रखना है कि आयुष्मान भारत हेल्थ का रीनेम क्या है, that is Ayushman Arogya Mandir. <coughs> अब साइक्लोन सबने पढ़े होंगे, यहाँ पे जो साइक्लोन न्यूज़ में थे ये यही मैंने यहाँ पे लिखे हैं। That is Midhili cyclone. Midhili cyclone को नेम दिया गया बाय मालदीव्स। ये आपको याद रखना है कि मिथिली साइक्लोन जो कि बे ऑफ बंगाल में ऑरिजिनेट हो गया, इसको नाम दे दिया बाय मालदीव्स। ऐसे ही cyclone Michaung, cyclone cyclone Michaung को ये नाम किसने रखा? That is Myanmar. तो दो साइक्लोन न्यूज़ में थे नवंबर दिसंबर में, that is Midhili cyclone, दोनों ये बे ऑफ बंगाल में ऑरिजिनेट हो गए, बे ऑफ बंगाल में। सो मिथिली साइक्लोन को को नाम दिया गया बाय मालदीव्स और मिचोंग साइक्लोन को नाम दिया बाय म्यांमार। आपको ये दोनों नाम याद रखने हैं, मिथिली साइक्लोन भी और मिचोंग साइक्लोन भी। Next point, Chile became ninety fifth member of I S A. ये आपको याद रखना है, इंटरनेशनल सोलर अलायंस में चिले बिकेम नाइन्टी फिफ्थ मेंबर। और आपको पता है कि I S A का हेड क्वार्टर होता है गुरुग्राम हरियाणा में, और इस साल नाइन्टी फिफ्थ मेंबर बना चिले, ये आपको याद रखना है। ऐसे ही आपको आ सकता है कि what is this Pusa two zero nine zero, that was in news. Pusa two zero nine zero it is simply a high yield short duration paddy. ये आप याद रखना कि Pusa two zero nine zero it is high yield short duration paddy. Next point, Nepal became first South Asian nation to register same sex marriage. ये आप याद रखना, Nepal. Let us move further. Agartala Akhaura rail link is between India and Bangladesh. देखो अगरतला से आप लगा सकते हो पता कि it is India, लेकिन अखौरा ये भी आपको याद रखना है कि Agartala Akhaura rail link is between India and Bangladesh, क्योंकि ये न्यूज़ में था। Agartala Akhaura railway link between India and Bangladesh. अब यहाँ पे fifty fourth edition of international film festival ये हेल्ड हो गया एट गोवा। बस इसमें मैंने यही एक पॉइंट हाईलाइट किया, fifty fourth edition of international film festival held at Goa. अब एक मिशन यहाँ पे लिखा है मैंने, समुद्रयान मिशन, इसको organise ministry of earth science कर रही है और ये मैन मेड मिशन है। इनका मतलब man made mission with three oceanauts. इसका इसमें जो सबमरीन है that is Matsya six thousand metre और मिशन लाइफ है इसकी फाइव ईयर्स। इसमें थ्री ओशनॉट्स को समंदर के अंदर भेजा जाएगा टू स्टडी, फॉर स्टडी। और सबमरीन का नाम क्या है? That is Matsya six thousand metre. आप ये नाम याद रखना, मात्स्या सिक्स थाउजेंड मीटर।
लीप अहेड इनिशिएटिव, ये किस ये किस ये किसका इनिशिएटिव है? That is by MeitY, Ministry of Electronics Information Technology. किसके लिए है ये? टू हेल्प स्टार्टअप्स। ये आपको याद रखना है कि लीप अहेड इनिशिएटिव ये किसने लॉन्च किया? बाय मेटी। किन के लिए? To help startups. Next point, Encore software launched by ECI, Election Commission of India ने लॉन्च किया एनकोर सॉफ्टवेयर। ऐसे ही एक यहाँ पे लिखा मैंने Costa Serena, it is India's first international cruise liner जिसको फ्लैग ऑफ किया एट मुंबई। ये भी आपको याद रखना है कि India's first international cruise liner जिसको फ्लैग ऑफ किया, फ्लैग ऑफ किया गया एट मुंबई, उसका नाम क्या था? That is Cost Costa Serena. Let us move further. Sachin Tendulkar, इसका जो स्टेचू है वो उसको अनवील किया गया एट वानखेड़े स्टेडियम। ऐसे ही यहाँ पे दो स्टेचू और भी न्यूज़ में थे जिसको यहाँ पे मैंने लिखा है, that is statue of oneness Adi Shankaracharya, इसको अनवील किया गया एट ओमकारेश्वर मध्य प्रदेश में। ये भी आपको याद रखना है कि स्टेचू ऑफ वननेस किसके लिए है और कहाँ पे ये अनवील किया गया। Statue of oneness Adi Adi Shankaracharya, इसको अनवील किया गया एट मध्य प्रदेश। और statue of knowledge B R Ambedkar, इसको अनवील किया गया एट महाराष्ट्र। तो दोनों स्टेचूज आपको याद रखने हैं, statue of oneness and statue of knowledge. Next point, Telangana unveils world's world's first three D printed temple. Paper में डायरेक्ट आपको ये पॉइंट मिल सकता है कि किस स्टेट ने अनवील किया world's first three D printed temple, answer will be Telangana. आपको डायरेक्ट एज it is इसको याद करना है। ऐसे ही बिहार, ये भी न्यूज़ में था बिहार, क्योंकि बिहार गवर्नमेंट ने इंक्रीज़ की रिजर्वेशन फ्रॉम 50% टू 65%। ये भी आपको पेपर में आ सकता है कि किस स्टेट ने रिजर्वेशन इंक्रीज़ की from 50 to 65, answer will be Bihar. और बिहार ने एक मिशन भी चलाया that's called mission दक्ष। ये किसके लिए चलाया? To aid academically weak students. ये भी याद रखना, मिशन दक्ष ये बिहार ने चलाया to help weak students. UP banned, UP government ने बैन किया हलाल सर्टिफिकेशन प्रोसेस ऑफ प्रोडक्ट्स। डायरेक्ट आ सकता है कि किस स्टेट ने बैन किया हलाल certification, answer will be UP government. बस इसमें इतना ही याद रखना है। ऐसे यहाँ पे मैंने दो पॉइंट लिखे, एक म्यूजिक फ्रॉग, ये कहाँ पे इसको पाया गया, that is music frog जिसको नाम है नोहा दिहिंग, नोहा दिहिंग को इसको डिस्कवर किया गया इन अरुणाचल प्रदेश में। आ सकता है कि what is Noa Dihing, may be आपको ऐसे आएगा what is this Noa Dihing, it is musical frog. ये म्यूजिकल फ्रॉग है जिसको डिस्कवर किया गया in Arunachal Pradesh. Last point, C B S E is going to open its administrative office कहाँ पे? यूएई में। C B S E administrative office को यहाँ पे ओपन करेगा यूएई में। अगर आपको ये पॉइंट्स समझ आए होंगे so please subscribe my channel and share it with its friends. और इसकी जो इस पीडीएफ की जो लिंक होगी इसको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पिन करूँगा, टेलीग्राम चैनल की लिंक।